Back sir, income from business कर रहे थे हम लोग, आज हम लोग इनकम फ्रॉम PROFESSION के ऊपर बात करेंगे। आपके एग्जाम में PROFESSION से रिलेटेड दो प्रोफेशंस कवर्ड है, बेसिकली जिनसे रिलेटेड क्वेश्चन आता है। जब हम लोग PROFESSION का बात करते हैं तो बेसिकली दो PROFESSION का क्वेश्चन पूछता है, एक डॉक्टर जिसको आप मेडिकल प्रैक्टिशनर भी बोल सकते हैं, और दूसरा चार्टर्ड अकाउंटेंट इन प्रैक्टिस, एक CA जो अपना प्रोफेशनल सर्विस दे रहा है लोगों को, उसको अपने सर जी क्या बोलते हैं, प्रोफेशनल बोलते हैं। इन दोनों से रिलेटेड अलग-अलग सम पूछा जाता है, कभी CA का सम आ जाता है, कभी डॉक्टर का सम आ जाता है, तो जैसा क्वेश्चन रहेगा आपको वैसे डील करना है। लेकिन क्योंकि ये लोग प्रोफेशनल है तो ये अपना books basically, basically they maintain their books on cash basis. किसके बेसिस पे? Cash basis. क्योंकि ये कैश बेसिस पे बुक्स को मेंटेन करते हैं, तो आज तक आप क्या कर रहे थे, पीएल से कर रहे थे। पीएल क्या होता है सर जी, कैश बेसिस होता है कि एक्रूअल? सर एक्रूअल होता है। तो क्योंकि ये कैश बेसिस मेंटेन करते हैं तो ये सर जी आपको इनका receipt and payment account basically बना हुआ मिलेगा। क्या मिलेगा? Receipt and payment account. अब यहां से आपको समझना आपको करना क्या है, चीज को ढंग से देखिएगा। If at all you have been given a receipt and payment account, तो आपका डेबिट साइड रिसिप्ट होगा, क्रेडिट साइड पेमेंट होगा। कैश बेसिस है, ये ध्यान रखना, इसलिए चीजों को समझने के लिए थोड़ा शांति से सुनिए अभी चीज को। Receipt and payment account is nothing but a cash and bank account. तो इसका ओपनिंग बैलेंस या टू बैलेंस बीडी जो बोलिए, ये हमेशा हमेशा कैश और बैंक का ओपनिंग बैलेंस होता है। कैश और बैंक के आपके पीएल में आते हैं, इनकम में आते हैं, ये आपका एसेट एंड लायबिलिटी का कहानी होता है, करेक्ट है ना, एसेट है ये आपका। तो याद रखना ओपनिंग बैलेंस का कोई काम नहीं होगा आपका इनकम कंप्यूटेशन में। We are going to ignore the opening as well as the closing balances, क्योंकि ये कैश और बैंक का क्लोजिंग बैलेंसेस है, ओपनिंग एंड क्लोजिंग बैलेंस है, तो इसको हम लोग कंसिडर नहीं करेंगे while computing the income from PROFESSION। पहला रूल कि ओपनिंग क्लोजिंग से कोई मतलब नहीं है, फर्स्ट। नंबर टू, अब रिसिप्ट साइड का मतलब बेसिकली ये इनकम का साइड है, तो इसमें आपको बहुत सारे चीजें जहां जहां से उसके पास पैसा आया होगा वो सारा चीज दिया होगा। अभी हम आपके साथ डॉक्टर का बात करेंगे। डॉक्टर को क्या-क्या चीज का पैसा मिलता है। एक तो कंसल्टेशन फीस, यस और नो। आप दिखाने जाते हैं, कंसल्ट करते हैं, आपको कीड़ा काट जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है, हजार रुपया फीस ले लेता है, यस। कंसल्टेशन फीस डॉक्टर के लिए प्रोफेशनल इनकम है, यस और नो, डेफिनेटली वो डॉक्टर है इसीलिए मिला। सेकंड, सर जी सर्जिकल फीस होता है कि नहीं? अब किसी के स्टोन हो गया तो सर काट के निकाल देगा, लेजर से आजकल कर देता है, नहीं तो पेट काट के निकाल देता था स्टोन, यस और नो? तो surgical fees professional income, yes और नो? लोगों के स्टोन होता है तो वो कई बार क्या करते हैं, पहले होम्योपैथी डॉक्टर को दिखाते हैं। किसको दिखा रहे हो? होम्योपैथी डॉक्टर को कि एलोपैथी? होम्योपैथी को भी लोग दिखाता है। होम्योपैथी डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो फीस लेता है, यस और नो? साथ में वो कुछ और भी बेच देता है जिसको आप बोलते हैं सेल ऑफ मेडिसिन, यस और नो? हम जिस होम्योपैथी डॉक्टर को दिखाते हैं वो दवाई के साथ ही सब कुछ ले लेता है पैसा, पता ही नहीं चलता वो मीठा मीठा गोली का पैसा ले रहा है कि जो देखा उसका पैसा ले रहा है, लेकिन ले रहा है, यस और नो? तो sale of medicine is also a professional income. समझ गए चीज को, क्लियर है पक्का? साथ में ये भी एक उसका इनकम हो सकता है। सोच के देखो, तुम अपने आप को डॉक्टर से लिंक करो, तुम समझ जाओगे। विजिटिंग फीस होता है कि नहीं, आपके घर आके देख के जाता है, पैसा ज़्यादा लेता है, yes, visiting fees is also your what, professional income. समझ गए चीज़ को, क्लियर है? अच्छा, कई बार पेशेंट बहुत खुश होता है डॉक्टर के सर्विस से और वो डॉक्टर को गिफ्ट दे देता है, तो that is called gift from patient. क्या ये उसका इनकम है, यस और नो? प्रोफेशनल इनकम है, ये बताओ ना। यहाँ पे एक सबसे बड़ा चीज आ जाता है कि ये जो गिफ्ट फ्रॉम पेशेंट मिल रहा है ये क्यों मिल रहा है? अगर ये इन एप्रिसिएशन ऑफ सर्विस है, इन एप्रिसिएशन ऑफ सर्विस, वो जो बंदा काम किया उसके लिए, तो सिचुएशन में it will be treated as professional income, क्योंकि उसका प्रोफेशन के चलते उसको ये गिफ्ट मिल रहा है। और अगर ये एज अ बर्थडे गिफ्ट या कोई और रीजन से है तो it will not come under professional income. समझ गए चीज को, क्लियर है? अब मेरी दादी जब बीमार पड़ी थी तो एक डॉक्टर बहुत अच्छा ट्रीटमेंट किया था और उस, उनको बचा लिया था, तो हम लोगों ने उन्हें एज ए जेस्चर बहुत सारे गिफ्ट दिए थे। वो गिफ्ट उसको क्यों मिला? क्योंकि he is very good in his service, yes और नो? वो अपने काम को बहुत अच्छे से कर रहा था, इसलिए in that case it will be taxable under the head income from profession. लेकिन वही अगर उसको बर्थडे गिफ्ट मिले तो क्या इसमें उसके कोई प्रोफेशन का रोल है? नहीं। इन डैट केस ये आपके लिए इनकम फ्रॉम प्रोफेशन में नहीं आएगा। अब समझ गए चीज़ को, क्लियर है पक्का सर? सर वो बैंक में पैसा रखा, उससे उसको बैंक इंटरेस्ट मिला, मेरे को ये बताओ क्या ये प्रोफेशनल इनकम है? नहीं sir, it will go to income from other sources. समझ गए चीज को, क्लियर है पक्का सर? ये सब ध्यान रखना। सेल ऑफ कार, गाड़ी बेच दिया, पैसा आएगा, यस और नो? क्या ये प्रोफेशनल इनकम है? नहीं, तो ये अपने लिए प्रोफेशन में नहीं आएगा। सेल ऑफ कार डेप्रीसिएशन निकालते वक्त काम आएगा। समझ गए चीज को, क्लियर है पक्का सर? तो ये सब चीजें पढ़ के समझनी होंगी कि क्या प्रोफेशनल है और क्या प्रोफेशनल नहीं है। समझ गए? अच्छा, अब यहाँ पे अगर आप बात करें पेमेंट का, तो इनका भाड़ा लगता है कि नहीं? रेंट ऑफ क्लिनिक, सोच के देखिए, जहां देखते हैं उनके क्लिनिक का भाड़ा लगता होगा, तो again that is your professional what expense, professional expense. समझ गए? उसी तरीके से वहां पे कोई कंपाउंडर होता होगा या उसका असिस्टेंट होता होगा, तो कंपाउंडर सैलरी और असिस्टेंट सैलरी जो भी बोलो, हो सकता है कि नहीं, यस और नो। इसी तरीके से आपका rent of clinic, compounder salary, fees paid to Indian Medical Association. Indian Medical Association को आप डॉक्टर बनते हैं, हम लोग CA बनते हैं, तो हम लोग को आईसीआई से लाइसेंस लेना पड़ता है और हर साल एक रिन्यूअल फीस देते हैं उसका, प्रैक्टिसिंग सर्टिफिकेट का। तो इन लोग को भी इंडियन मेडिकल एसोसिएशन को एक पेमेंट करना पड़ता है, वो हर साल जो पेमेंट करना पड़ता है आपको अपना प्रोफेशन को जारी रखने के लिए देना पड़ता है। तो it is your professional expense, yes और नो? हाँ sir, it becomes your professional expense. क्या चीज़ समझ में आ रहा है, क्लियर है चीज़ पक्का? Again sir, household expenses, क्या ये आपका प्रोफेशनल एक्सपेंस है? नहीं। क्यों? क्योंकि ये पर्सनल खर्चा है, हाउस होल्ड एक्सपेंसेस। समझ गए चीज को, क्लियर है पक्का सर? कोई दिक्कत इसके अंदर में? Sir ji, books purchased for professional use, कई बार इन लोगों को मैगजीन्स खरीदनी पड़ती है जिसके अंदर में पता चलता है कि कौन सा नया मेडिसिन आया है, क्या डेवलपमेंट हुआ, वो सारा चीज़ के लिए। तो अगेन इन सब चीज़ों के ऊपर डिप्रिसिएशन मिलेगा। समझ गए चीज़ को, क्लियर है पक्का सर? कोई दिक्कत इसके अंदर में? अगेन ये लोग सर्जिकल इक्विपमेंट खरीद सकता है, यस और नो, उसके ऊपर भी इनको क्या मिलेगा, डिप्रिसिएशन मिलेगा। समझ गए चीज़ को, क्लियर है? मोटर कार एक्सपेंसेस, क्या ये अलाउड होगा, यस और नो? अगर डॉक्टर गाड़ी से ही पेशेंट के यहाँ जाता आता है, अपने क्लिनिक आता जाता है, तो उसका खर्चा उसको अलाउड होना चाहिए, यस और नो। लेकिन अगर बोलते फिफ्टी परसेंट पर्सनल और फिफ्टी परसेंट बिजनेस है, प्रोफेशनल है, तो आधा ही लिखना, आधा मत लिखना। समझ गए चीज़ को, क्लियर है? लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम बोलो, नहीं आएगा क्योंकि वो पर्सनल नेचर का है। परचेज ऑफ मेडिसिन, मेडिसिन खरीदा, आएगा क्या? हाँ सर, मेडिसिन बेचेगा कैसे, खरीद के ही तो बेचेगा ना, तो मेडिसिन जो खरीद रहा है वो भी उसके लिए एक्सपेंस अलाउड है। अच्छा, अगर इस मेडिसिन में से कुछ मेडिसिन वो अपने बच्चे के ट्रीटमेंट में यूज़ करता है तो वो डिसअलाउड हो जाएगा, वो पर्सनल है। समझ गए चीज़ को, क्लियर है? तो इन चीज़ों को ध्यान में रख के ही सम को करना है। अब समझ गए चीज़ को, क्लियर है पक्का सर? नाउ यहाँ पे कोई नेट प्रॉफिट से सम चालू नहीं होगा क्योंकि आपको नेट प्रॉफिट दिया ही नहीं रहेगा। आपके पास तो क्या है, रिसिप्ट एंड, तो आपको ध्यान रखना है जो इनकम अलाउड होगा उसको लीजिएगा और जो एक्सपेंस अलाउड होगा बस उसी को लीजिएगा। ये ज़्यादा इजी होता है, जो खर्चा अलाउड है वही लेस होगा, जो इनकम अलाउड है बस वही लेना है। Income less expense will be your income from business. समझ गए चीज़ को, क्लियर है पक्का सर? इसके बेसिस पे ही काम करिएगा, क्लियर रहेगा ये चीज़ पक्का। नाउ क्योंकि कैश बेसिस है तो याद रखना कैश बेसिस में आउटस्टैंडिंग्स का कोई ट्रीटमेंट नहीं होता है। जो रुपया देना बाकी है उसको इग्नोर कर देना। कैश बेसिस बोलता है जो पे करोगे वो एक्सपेंस, जो रिसीव होगा वो इनकम। समझ गए चीज को, ये ध्यान रखना। मतलब सर अगर फीस रिसीव्ड हो रहा है फॉर करंट ईयर और प्रीवियस ईयर दोनों ईयर का, तो दोनों ईयर का टैक्सेबल हो जाएगा। दोनों करंट ईयर प्रीवियस ईयर दोनों टैक्सेबल कर देंगे। समझ गए चीज को, ये ध्यान रखना। और अगर रेंट पे हो रहा है सर जी करंट ईयर का भी और प्रीवियस ईयर का भी, दोनों ही अलाउड हो जाएगा। समझ गए चीज को, क्लियर है पक्का सर, ये ध्यान रखना। अगर ये लाइन है fees still payable to Indian Medical Association, तो क्या करेंगे सर, इग्नोर करेंगे। स्टिल पेएबल है ना, मतलब पेमेंट नहीं किया है, जो पे हुआ है या जो रिसीव हुआ है बस उसी से रिलेटेड बात होगा। समझ गए चीज को, क्लियर है पक्का। ये कहानी अगर सेट रहेगा तो जब CA वाला करेंगे तो दो लाइन तीन लाइन एक्स्ट्रा बोलना पड़ेगा, बाकी सारा चीज यही रहेगा बेटा। क्या क्लियर रहेगा पक्का सर, श्योर? आप इसको थोड़ा ढंग से नोट करिए, हम आपके बाद इस, आपके साथ इसके बाद सम्स स्टार्ट करेंगे, प्लीज आइए सर अपने बात करते हैं अब सम्स के ऊपर। नाउ क्वेश्चन नंबर 26 देखिए आपका।
ये बहुत ही टफ क्वेश्चन है, लेवल हाई है, इस एक को करने से बहुत कुछ कवर्ड हो जाएगा, इसलिए थोड़ा ध्यान रखना। देखिए क्या दिया, from the following receipt and payment account compute the income from profession of doctor Vaidya for the assessment year 22-23। हम लोग को क्या निकालने बोला, income from profession of doctor. Doctor professional है, यस और नो, तो रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट बना के दिया है, समझ गए। अब आइए बैलेंस बीडी, क्या इससे कोई मतलब होगा? नहीं सर, ओपनिंग बैलेंस और क्लोजिंग बैलेंस दोनों ही कोई काम का नहीं है, ठीक है। अब आगे पढ़िए, एग्जामिनर फीस, क्या ये आएगा? चीज को समझे, हमने बहुत सारा चीज नहीं बोला है, अब इनके ऊपर बात करो। एग्जामिनर फीस क्या हुआ? ये पेशेंट को एग्जामिन करने का फीस नहीं है, ये एग्जामिनर फीस है। मतलब ये बंदा कई जगह जाके प्रोफेसर का ड्यूटी देता होगा, इन्विजिलेटर का ड्यूटी देता होगा, उसका उनको क्या मिलता है, पेमेंट मिलता है। तो क्या ये इनका मेन प्रोफेशनल इनकम है कि ये अदर सोर्सेज है? ये अदर सोर्सेज में जाएगा, ये यहाँ पे नहीं आएगा। अब समझ गए चीज़ को, क्लियर है। अब सपोज करिए विजिटिंग फीस दिया, अब देखिए विजिटिंग फीस का अमाउंट कितना है, 1,20,000। एग्जामिनर फीस कितना था, 2,000। आपको नहीं लगता 2,000 मतलब छोटा सा, छोटा सा मतलब साइड इनकम कहीं का, साइड इनकम मतलब अदर सोर्सेज। विजिटिंग फीस इसके लिए टैक्सेबल हो जाएगा। समझ गए चीज को, income from profession. Sale of medicine क्या आएगा? हाँ sir. Salary as a part time lecturer in a medical college, क्या ये आएगा? नहीं सर, सैलरी है आपका यहाँ पे नहीं आएगा। It will go to income from, ठीक है, इनकम फ्रॉम सैलरी अपने को वहां से मिल रहा है ना। गिफ्ट रिसीव फ्रॉम पेशेंट, क्या ये आएगा? हाँ सर, एज्यूम करेंगे इन एप्रिसिएशन ऑफ सर्विस है। ये मत मानिए कि बर्थडे का गिफ्ट है, अब डॉक्टर ये थोड़ी बोलेगा। अच्छा सोचिए, आप अच्छा सोचेंगे उसके बारे में कि उसने अच्छा काम किया है, कीड़ा काटा था, आपको ठीक किया है, तो उसका आपको सर्जी सेट किया है। समझ गए चीज को, आगे बात करिए। कंसल्टेशन फीस क्या आएगा? डेफिनेटली सर कंसल्टेशन का ही पैसा मिलता है। Retainer fee from X limited, ये है क्या, पहले ये समझो। रिटेनर फीस क्या होता है? आपको हमने कभी बताया होगा कि मेरे दादाजी हॉस्पिटल में काम करते थे, एज अ सोशल सर्विस देते थे वहाँ पे। ही वॉज अ डेंटिस्ट और बहुत बड़े डेंटिस्ट थे, तो छोटे बड़े बड़े गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में जाके वो एक घंटा आधा घंटा ज-, बैठते थे। तो उनको अपने यहाँ पे रिटेन करने का वो लोग कुछ पैसा देता था, वो जो पैसा होता है वो उनको मिलता था। तो that will go to income from other sources, not income from profession. समझ गए चीज़ को, क्योंकि वो पैसा बहुत कम होता है। वहाँ पे दस रुपया का टिकट कटा के आप लोग दिखा लेते हैं। बड़े बड़े डॉक्टर्स भी आते हैं ना गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स और में, उनको दस रुपया में आप दिखा सकते हैं। तो वो जो चीज़ है उनको क्या दस रुपया मिलता होगा? नहीं, उनको उस हॉस्पिटल की तरफ से एक फिक्स पेमेंट मिलता है कि आपको इतना रुपया मिल जाएगा। समझ गए चीज़ को, क्लियर है, ये ध्यान रखना। सेविंग्स बैंक अकाउंट इंटरेस्ट, क्या ये आएगा? नहीं sir, income from other sources, correct है। Interest on government securities, again professional income नहीं है, ये आपके कहाँ जाएगा? अदर सोर्सेज में। क्या कोई दिक्कत है? तो अभी तक सर अपने को पता चला प्रोफेशनल इनकम है visiting fees, sale of medicine, gift from patient and consultation fees. कोई दिक्कत इसके अंदर में? Any problem. Professional books purchase क्या होगा? Depreciation. Membership fees of Indian Medical Association, क्या ये आएगा? हाँ sir, it is a genuine expense. Household expense नहीं। Third instalment of car purchase, क्या ये आएगा? नहीं, इसका सिर्फ डेप्रीसिएशन आएगा और कुछ नहीं आ सकता। रेंट ऑफ क्लिनिक क्या आएगा? हाँ सर। इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस आएगा। Income tax, income tax related सिर्फ एक ही एक्सपेंस अलाउड है, इनकम टैक्स लिटिगेशन एक्सपेंस और अपील एक्सपेंसेस, बात हुआ था इसको लेके, तो ये डिसअलाउड है। कार एक्सपेंसेस, हाँ सर, प्रोवाइडेड बिजनेस के लिए यूज हो, प्रोफेशन के लिए यूज हो। सैलरी टू स्टाफ, हाँ सर आएगा। Medicine purchased, yes. Gift to daughter, नहीं, ये उसका पर्सनल खर्चा है। Surgical equipment, only depreciation will come. समझ गए चीज को, क्लियर है पक्का सर, यहाँ तक सेटल्ड है। आगे पढ़ो। Two third of the motor car expense relate to his profession, तो मोटर कार से रिलेटेड जो भी खर्चा होगा वो सिर्फ टू थर्ड आएगा, बाकी नहीं आएगा। समझ गए चीज को, ये ध्यान रखना। Medicine costing twenty thousand was taken for the treatment of his son, तो जो मेडिसिन परचेज्ड है एक लाख साठ हजार का, उसमें से बीस हजार पर्सनल है, तो एक लाख चालीस हजार अलाउड होगा। क्या चीज सेटल्ड है पक्का? श्योर। आगे बात करो। Depreciation to be charged on motor car पंद्रह परसेंट, बुक्स पे चालीस परसेंट, सर्जिकल इक्विपमेंट्स पे पंद्रह परसेंट। हम लोगों को बोला है ये करने, क्या हम लोग कर पाएंगे? चलिए आगे। A cash payment of fifty thousand made by a patient was not accounted for in the books. पचास हजार रुपया एक पेशेंट से मिला था कैश पेमेंट, जिसको बुक्स में नहीं लिखा है, तो लिखना पड़ेगा यस और नो, तो ये इनकम भी आएगा। समझ गए? अब कैश पेमेंट है, पेमेंट का मतलब रिसिप्ट की इनकम की एक्सपेंस, इनकम होगा, एक्सपेंस नहीं है। Cash payment by a patient है, डॉक्टर पे नहीं कर रहा है, पेशेंट दे रहा है डॉक्टर को, तो ये उसके लिए इनकम माना जाएगा। समझ गए चीज को, ये ध्यान रखना। क्या चीज क्लियर है अभी तक पहले बताओ। श्योर? क्या चालू कर सकते हैं? चलिए सर स्टार्ट करते हैं computation of income from profession. कितना नंबर इलस्ट्रेशन है? Computation of income from profession of doctor, क्या नाम है इसका? वैद्य for the assessment year. क्या असेसमेंट ईयर है हमारा? Assessment year 22-23 and relating to the previous year. ठीक है, बोलो मत, उसको जॉन्डिस हुआ हुआ है। Relating to the previous year 2021-2022। ठीक है, बात करें, चलिए सर आइए, पर्टिकुलर्स, डिटेल्स, अमाउंट बात करें। सबसे पहले इनकम्स जो आना चाहिए प्रोफेशनल इनकम, बस उन्हीं को लिखेंगे आप और किसी को नहीं लिखेंगे। ठीक है, देखिए क्या दिया हुआ है, ध्यान देना भाई। पहला, क्या ये आएगा बैलेंस बीडी? नहीं। Examiner fees no. Visiting fees yes, 1,20,000। तो आप लिखेंगे विजिटिंग फीस 1,20,000। क्या कोई दिक्कत इसके अंदर में? नेक्स्ट आइए, सेल ऑफ मेडिसिन क्या आएगा? हाँ सर, 2,40,000। नेक्स्ट आइए, salary as a part time lecturer in a medical college, क्या ये आएगा? नहीं sir. Gift receive from patient क्या आएगा? हाँ, एज्यूम करेंगे, क्या क्या एज्यूम करेंगे कि इन एप्रिसिएशन ऑफ सर्विस है। गिफ्ट रिसीव्ड फ्रॉम पेशेंट्स कितना? 20,000। आगे बात करो, कंसल्टेशन फीस आएगा क्या? हाँ सर, कंसल्टेशन फीस कितना? 80,000, करेक्ट है। और देखिए रिटेनर फीस नहीं, सेविंग्स बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट और इंटरेस्ट ऑन गवर्नमेंट सिक्योरिटी कुछ भी नहीं आएगा। नीचे एक कहानी था, a cash payment of 50,000 made by a patient not accounted for in the books. तो sir ji cash payment by a patient मिला है ना, तो ये इनकम मान लिया जाएगा पचास हजार। क्या आप टोटल इनकम आ सकता है? कर लीजिए टोटल, दो चालीस एक बीस तीन साठ चार साठ पाँच लाख दस हजार। क्या कोई दिक्कत इसके अंदर में? Any problem? अब इसमें से आपको क्या लेस करना होगा? एक्सपेंसेस। अब एक्सपेंसेस एक एक करके लिखिए। जो डेप्रीसिएशन है वो लास्ट में करेंगे, प्रोफेशनल बुक्स के ऊपर डेप्रीसिएशन आएगा तो इसको छोड़ दीजिए। मेंबरशिप फीस आएगा दो हज़ार, चलिए लिखते हैं membership fees of Indian Medical Association, आप पूरा लिखिएगा, आगे बात करते हैं। नेक्स्ट, हाउस होल्ड एक्सपेंस आएगा क्या? नहीं। कार का डेप्रीसिएशन भूल जाइए अभी। रेंट ऑफ क्लिनिक आएगा? हाँ सर, छब्बीस हजार, तो रेंट ऑफ क्लिनिक 26,000। आगे बात करो, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस आएगा यस और नो? तो चलिए सर, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस कितना है? आठ हजार। इनकम टैक्स आएगा क्या? नहीं sir, personal expense not allowed. Car expenses sixty thousand है, लेकिन टू थर्ड आएगा relating to his profession, correct है? तो ध्यान रखना, कार एक्सपेंसेस कितना है? सिक्सटी थाउजेंड है ना, इसका टू थर्ड चालीस हजार। क्या कोई दिक्कत इसके अंदर में? Any problem? Sure. आगे बात करो, सैलरी टू स्टाफ कितना? चालीस हजार। सैलरी टू स्टाफ चालीस हजार लिख सकते हैं, अलाउड है। आगे मेडिसिन परचेज्ड आएगा, लेकिन इसमें बीस हजार माइनस होगा सन के लिए जो यूज हुआ है, ट्रीटमेंट ऑफ his सन। तो आप यहाँ लिखिए मेडिसिन परचेज्ड कितना का परचेज्ड है? एक लाख साठ हजार। देखो लेस यूज्ड फॉर सन कितना? बीस हजार। कितना बचा? एक लाख चालीस हजार। करेक्ट है। आगे बात करो, गिफ्ट टू डॉटर क्या आएगा? नहीं। सर्जिकल इक्विपमेंट पे भी क्या आएगा? सिर्फ डेप्रीसिएशन आएगा। करेक्ट है। तो यहाँ तक सारा काम हो गया। हम लोगों को सिर्फ क्या निकालना है? डेप्रीसिएशन। किस किस का?
आपको डेप्रिसिएशन निकालना है कार का, बुक्स का और सर्जिकल इक्विपमेंट का। अगर ये आ जाए तो हमारा काम हो जाएगा एक्सपेंसेस का। टोटल आएगा एक्सपेंसेस, लेस करेंगे, this will be your income from profession. क्या टफ है अभी तक, पहले ये बताओ, क्या चीज़ समझ में आया, सेटल्ड है? आप मेरे को डेप्रीसिएशन निकाल के दे दो बस, हम नहीं करेंगे, पहले आप करेंगे। यहाँ तक देख लीजिए, कोई डाउट है क्या? Please sir. Now sir come to depreciation part. Now depreciation car, books और सर्जिकल इक्विपमेंट तीन चीज के ऊपर, और तीनों का रेट आपको शायद लिख के दिया है। देखिए क्या दिया, जब दे दे वही मानना और कुछ मत करना, एग्जाम में दिमाग मत लगाना, लिख के देगा आपको। पंद्रह परसेंट कार पे, बुक्स पे कितना है चालीस, और सर्जिकल इक्विपमेंट्स पे पंद्रह परसेंट, करेक्ट है। नाउ देखिए इसके अंदर में बुक परचेज हुआ है बीस हजार का। अब अगर हमारे पास टाइम कम है तो हम वर्किंग नोट बनाने की जगह यहीं कर देंगे। पहले से क्या बुक है, कुछ भी नहीं है, इसी बार खरीद रहे हैं तो हम ये अज्यूम करेंगे कि यूज हो रहा है वन एटी डेज और मोर, तो बुक्स के ऊपर पूरा का पूरा सर चालीस परसेंट डिप्रीसिएशन हम दे देंगे। समझ गए चीज को, क्लियर है पक्का सर? तो यहाँ पे हम बीस हजार पे फोर्टी परसेंट फुल ईयर का कितना हो जाएगा, आठ हजार रुपया। खत्म हो गया चीज। I will give a note कि it is assumed that book is used for greater than equal to one eighty days during the previous year. समझ गए चीज को। आगे इसी तरीके से देखो सर्जिकल इक्विपमेंट्स, ये भी परचेज हुआ है साठ हजार का, क्या पहले से है? नहीं, तो इसको भी यही मानेंगे हम लोग कि ये भी पहले से वन एटी डेज से ज़्यादा यूज हो रहा है, वन एटी डेज और मोर, तो इसके ऊपर भी साठ हजार पे पंद्रह परसेंट पूरा फुल ईयर, साठ हजार का पंद्रह परसेंट नौ हजार, तो इसका नौ हजार। लेकिन प्रॉब्लम यहां है इसके ऊपर, क्या प्रॉब्लम है sir? Computation of depreciation on car, कितना परसेंट रेट है? अब बोल रहा है third instalment of car purchased out of five, third instalment of car out of five, sixty thousand, तो कॉस्ट ऑफ कार कितना हो गया सर जी? एक इंस्टॉलमेंट साठ हजार का है, टोटल कितना इंस्टॉलमेंट देगा? पांच, मतलब कार का कॉस्ट कितना है? तीन लाख। थर्ड इंस्टॉलमेंट मतलब ये थर्ड ईयर है, तो इसके ऊपर दो बार डेप्रीसिएशन लेस हो चुका होगा, तो आपको यहां से दो बार डेप्रीसिएशन लेस करना पड़ेगा। Depreciation on car for first year, फिर उसके बाद ये W D V at the beginning of second year होगा, फिर इसमें से लेस होगा depreciation on car for second year, फिर अपने को पता चलेगा W D V at the beginning of third year. उसके बाद सर थर्ड ईयर वाला डब्ल्यू डी वी के ऊपर डेप्रीसिएशन कैलकुलेट होगा। समझ गए चीज को, क्लियर है पक्का सर? तो अब तीन लाख है क्या, तीन लाख पे रेट ऑफ डेप्रीसिएशन कितना है, कितना होता है? फोर्टी फाइव थाउजेंड, करेक्ट है, श्योर? तो ये पहला साल का डिप्रीसिएशन हो गया, लेकिन कहानी कुछ और है। बोला है two third of the motor car relates to his own profession, तो बाकी वन थर्ड क्या है? पर्सनल यूज है। तो हम लोग तो सर जो प्रोफेशनल का होता है वही लेस करते हैं, तो टू थर्ड, फोर्टी फाइव थाउजेंड का टू थर्ड कितना, तो ये कितना हो जाएगा दो लाख सत्तर हजार। समझ गए चीज को, क्लियर है पक्का सर? देखिए ये लोग क्या किया है, क्या किया ये लोग, तीन lakh assume used for less, ये हमको एकदम पसंद नहीं है, ये लोग हाफ ईयर कर दिया assuming used for less than, तो वाला चीज ये गलत है। चीज समझ गए आप जो को, जो हम आपको बोले, क्लियर है, इसके बेसिस पे नहीं हो सकता है, ये ध्यान रखिएगा। अब दो लाख सत्तर हजार पे नेक्स्ट ईयर कितना परसेंट, पंद्रह परसेंट। अगेन कितना लेंगे, टू थर्ड, एज्यूम करेंगे कि वो प्रोफेशनल यूज के लिए टू थर्ड ही करता था, तो दो लाख सत्तर हजार का पंद्रह परसेंट करो भाई, सत्ताईस हजार ही आ रहा है शायद ये, देखो तो, तो बचेगा two lakh forty three thousand. समझ गए चीज को, क्लियर है। अब डेप्रीसिएशन जो आएगा टू लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड का कितना परसेंट, इंटू टू बाई थ्री, ध्यान देना भाई, तो twenty four thousand three hundred will be the depreciation on car. समझ गए चीज को, क्लियर है पक्का सर? ये गलती है, बुक में गलत किया हुआ है, हम उसको सपोर्ट नहीं कर सकते। समझ गए चीज को, क्लियर है। हम लोग डेप्रीसिएशन का ऐसा इलस्ट्रेशन कर चुके हैं जिसमें पर्सनल यूज वाला पार्ट था, तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड। क्या चीज क्लियर है पक्का? अब देखिए सारा एक्सपेंस का टोटल क्या आ रहा है, twenty six plus two twenty eight, twenty eight plus eight is thirty six, thirty six plus forty seventy six, एक लाख सोलह, एक सोलह प्लस एक चालीस, two fifty six, two fifty six और नौ, two sixty five, two sixty five आठ, two seventy three, two seventy three बीस, two ninety three, two ninety seven three hundred है क्या? देखो तो भाई जोड़ के देखे तो, हाँ यही है two ninety seven three hundred minus पाँच लाख दस हज़ार, दो लाख बारह हज़ार सात सौ योर इनकम फ्रॉम PROFESSION। क्या कोई दिक्कत इसके अंदर में? एनी प्रॉब्लम? समझ में आ गया? डेप्रीसिएशन वाला पार्ट ध्यान रखना, नहीं तो वहां गलत हो जाएगा। नोट करिए please sir. Now sir come to illustration number 35। चीज को ढंग से समझना, डॉक्टर का ही समय बट थोड़ा अलग है। है क्या देखो, mister Rupam Goswami 45 years is a medical practitioner of Kochi, ठीक है। His income and expenditure account for the year ending 31st March 22 is as under. ये इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट है, तो आपको पता होना चाहिए डेबिट साइड एक्सपेंस होता है और क्रेडिट साइड इनकम होता है, करेक्ट है। अब ये है तो इनकम एक्सपेंडिचर, मतलब ये भी कैश बेसिस वाला है। कैसे पता? कैश बेसिस में receipt and payment income expenditure बनता है। समझ गए चीज को, ये ध्यान रखना। मेडिसिन कंज्यूम्ड, क्या ये अलाउड होगा कि नहीं होगा, मेरे को ये बताओ। होगा sir, medicine consume, medicine sale of medicine, purchase of medicine होता था ना, तो ये this is expense allowed. Staff salary allowed होगा? हाँ सर, स्टाफ सैलरी अलाउड होगा। क्लिनिक कंज्यूमेबल्स अलाउड होगा। रेंट पेड होगा। एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस होगा, उस जगह को एडमिनिस्टर करने के लिए कोई बंदा होता होगा उसके लिए। सर जी payment to IIT Delhi for approved scientific research, बताइए इसका क्या होगा? अगर हम डोनेशन दिए साइंटिफिक रिसर्च के लिए, क्या हमको उसका डिडक्शन मिलता है कि नहीं सेक्शन 35 में? सर उसका मिलता हम लोग को डिडक्शन, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। डिप्रिसिएशन ऑन क्लिनिकल इक्विपमेंट, बोलिए अलाउड कि डिसअलाउड? अगर नीचे में डिटेल दिया होगा तो अलग बात है, नहीं तो ये अलाउड हो जाएगा। नेट प्रॉफिट से हम लोगों को कोई मतलब नहीं है। कंसल्टेशन फीस अलाउड कि disallowed? Allowed. Medical charges allowed. Sir ji dividend from Indian company, sir it will go to income from other sources. Winning from lottery other sources. Rent from property let out, income from house property. तो ये तीनों आपके नहीं आएगा। समझ गए चीज को, क्लियर है पक्का? आगे बात करिए। Other information, clinical equipments are first April 2021 को ओपनिंग डब्ल्यू डी वी 3,60,000, न्यू एक्विजिशन कितना?
अस्सी हजार का एक अक्टूबर को, तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, हम लोगों को देखना पड़ेगा 180 डेज हो रहा है कि नहीं। अगर 180 डेज और मोर होगा तो फुल ईयर का डिप्रिसिएशन होगा, ये ध्यान रखना। सर जी इसके ऊपर रेट ऑफ डिप्रिसिएशन 15% बोल भी दिया, नहीं भी दिया रहे तो ध्यान रखना। रेंट पेड इंक्लूड्स अट्ठाईस हज़ार आठ सौ paid by cheque towards the rent of his residence. क्या ये अलाउड होगा? नहीं, घर का रेंट है तो वो अलाउड नहीं होगा। तो सर जी रेंट पेड में से अट्ठाईस हज़ार आठ सौ माइनस हो जाएगा। समझ गए चीज़ को, क्लियर है? आगे बात करिए। Rent received relates to property let out at Kochi, तो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में जाएगा। The municipal tax of सात हज़ार दो सौ paid in January twenty two has been included in administrative expense, तो ये यहाँ से माइनस हो जाएगा। म्युनिसिपल टैक्स रेंट पेड कहाँ जाएगा? हाउस प्रॉपर्टी में जाएगा। समझ गए चीज़ को, क्लियर है पक्का? उसका जीएवी से लेस होता है municipal taxes, gross annual value. आपको इसके बेसिस पे compute the income from profession, क्या कर पाएंगे? आप चालू करिए, इनकम लेस एक्सपेंसेस करना, पुट करिए, देखिए आपसे क्या होता है। गलत करिए क्या दिक्कत है, तब तो सीखेंगे चीज़ को। चालू करो प्लीज। आइए सर, किसका दिया है क्वेश्चन? मिस्टर रूपम। चलिए लिखते हैं, computation of income from profession of mister Rupam. ठीक है, आप लिख लीजिएगा assessment year, previous year, particulars, details, amount. अपने को क्या चाहिए? इनकम्स जो आना चाहिए वो लिखेंगे। चलिए सर इनकम साइड देखिए, कंसल्टेशन फीस क्या आएगा, यस और नो? हाँ सर आठ लाख। तो चलिए लिखते हैं कंसल्टेशन फीस आठ लाख। आगे बात करो, मेडिकल चार्जेस आठ लाख अस्सी हजार, सोलह लाख अस्सी हजार, ये आपका इनकम हो गया। बाकी कुछ भी नहीं आएगा, सब अदर सोर्सेज और हाउस प्रॉपर्टी से रिलेटेड है, करेक्ट है। अब इसमें क्या करेंगे सर, लेस एक्सपेंसेस, करेक्ट है। आओ बात करो क्या क्या एक्सपेंस अलाउड है। मेडिसिन कंज्यूम्ड आएगा यस और नो, six lakh seventy two thousand. तो चलिए लिखते हैं मेडिसिन कंज्यूम्ड।
Six lakhs seventy two thousand. कोई दिक्कत इसके अंदर में? नेक्स्ट आइए, स्टाफ सैलरी आएगा तीन लाख चालीस हजार। हाँ सर, स्टाफ सैलरी तीन लाख चालीस हजार, करेक्ट है। नेक्स्ट आइए, क्लिनिक कंज्यूमेबल्स एक लाख चौबीस हजार, कोई भी एडजस्टमेंट नहीं है। चलिए सर, क्लिनिक कंज्यूमेबल्स कितना दिया है? One lakh twenty four thousand. Sure, आगे बात करो। रेंट पेड नाइन्टी सिक्स थाउजेंड, इसमें एक झमेला था, अट्ठाईस हजार आठ सौ अपने घर के लिए दिया है, तो वो लेस करेंगे। आइए सर, रेंट पेड नाइन्टी सिक्स थाउजेंड, देखो तो क्या बोला है, twenty eight thousand is paid by cheque towards his own residence, तो sir ji less paid for residence twenty eight thousand eight hundred, कितना बच रहा है अभी बोलो तो?
Sixty seven thousand two hundred.
Sixty seven two hundred, correct है। आगे बात करिए सर जी, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस दो लाख है, इसमें भी एक झमेला आएगा अभी, तो चलिए लिखते हैं पहले एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस कितना है, दो लाख। आगे बात करो, rent received relates to property let out at Kochi बोला है। The municipal tax सात हजार दो सौ paid has been included in administrative expense, तो आप यहाँ से लेस करिए म्युनिसिपल टैक्सेस पेड कितना सर, सात हजार दो सौ, दो लाख में से सात हजार दो सौ जाएगा, कितना हो जाएगा sir, One ninety two eight hundred.
Ninety two eight hundred.
Clear है ये चीज़ पक्का सर, श्योर। आगे बात करिए, payment to IIT Delhi for approved scientific research अस्सी हज़ार। सर जी पूरा हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलता है अगर हम लोग आईआईटी को डोनेट करते हैं, तो कंट्रीब्यूशन टू आईआईटी सेक्शन थर्टी फाइव पढ़ाया हुआ है आप लोग को, पूरा अस्सी हज़ार का आपको डिडक्शन मिल जाएगा हंड्रेड परसेंट। डेप्रीसिएशन चालीस हज़ार है, इससे मतलब नहीं, हम लोग ये वाला डेप्रीसिएशन कंप्यूट करेंगे पंद्रह परसेंट के बेसिस पे, करेक्ट है। तो चलिए sir last item, depreciation on surgical equipments, working note one. आइए सर्जिकल इक्विपमेंट्स, थोड़ा ध्यान देना भाई, कितना परसेंट रेट है इसका? पंद्रह परसेंट, करेक्ट है sir. W D V as on one four twenty twenty one कितने का डब्ल्यू डी वी? सर जी तीन लाख साठ हजार। एड एक्वायर्ड और परचेज ड्यूरिंग द ईयर, किस दिन खरीदा है भाई? सर जी फर्स्ट अक्टूबर ट्वेंटी वन को अस्सी हजार का, करेक्ट है। तो आइए सर एक दस दो हजार इक्कीस कितने का? अस्सी, टोटल चार लाख चालीस हजार। क्या कोई भी सेल है, मनी पेएबल कुछ भी है ऐसा? नहीं है, तो इसको क्या कर देंगे? निल। तो कितना बचा? चार लाख। This is W D V eligible for depreciation. याद है क्या निकाल सकते हैं अब डेप्रीसिएशन? अच्छा पहले ये बताओ, जो खरीदा है बीच में वन एटी डेज हो रहा है क्या? ना यहाँ ध्यान दो कैलकुलेशन, अक्टूबर में पूरा थर्टी वन, नवंबर थर्टी, दिसंबर थर्टी वन, करेक्ट है। जनवरी बोलिए थर्टी वन, फरवरी ट्वेंटी एट, करेक्ट है। तो एक दो तीन चार पाँच, वन फिफ्टी, एक दो तीन चार, तो ये वन एटी टू डेज हो रहा है। क्या वन एटी डेज और मोर है? यस और नो? तो सर जी है, तो फुल ईयर ही लगेगा, तो पूरा का पूरा फुल ईयर के लिए एलिजिबल है। तो चार लाख चालीस हजार इंटू पंद्रह percent into full year, sixty six thousand का डेप्रीसिएशन आएगा। कोई दिक्कत इसके अंदर में? तो आइए यहाँ पे डेप्रीसिएशन लिख देते हैं सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। क्या टोटल हो सकता है? आइए six lakh seventy two thousand plus three lakh forty thousand plus एक लाख चौबीस हज़ार plus sixty seven two hundred plus one ninety two eight hundred plus अस्सी हज़ार plus sixty six thousand, fifteen lakh forty two thousand. Check करो तो लेस करिए आपका इनकम फ्रॉम प्रोफेशन कितना था इनकम? सोलह लाख अस्सी हजार। One lakh thirty eight thousand is your income from profession. क्या चीज़ समझ में आ गया सर? यहाँ हमारा डॉक्टर वाला पार्ट कंप्लीट, मेरे हिसाब से सेटल्ड है चीज़। श्योर, पक्का? कोई डाउट है क्या इसके अंदर में? बोलो। इजी है। डॉक्टर वाला चार्टर्ड वाला इजी रहता है क्योंकि इसके अंदर में झमेला नहीं रहता। एड लेस वाला जो कॉन्सेप्ट है, एड एक्सपेंसेस डिसअलाउड, ये वाला कहानी वो नहीं है, बहुत इजी रहता है। ये क्लियर रहेगा चीज़ पक्का? आप इसको देखिए। हम आपके साथ अगले क्लास में सर चार्टर्ड अकाउंटेंट का बात करेंगे, आप इसको देख लीजिए तब तक। Till then do take care of yourself and thank you sir. Clear है अभी तक? श्योर, पक्का? चलिए।